Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel class dr.Dharmen Verma में। जी हाँ दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर धर्मेंद्र। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि राजस्थान में अब कुछ विभागों में नौकरी पाने के लिए आपको समान पात्रता परीक्षा CET पास करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, CET यानी कि समान पात्रता परीक्षा जो है आ, उसको पास करने के बाद ही आप कुछ विभागों में आ, जो नौकरी है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो राजस्थान अधीनस्थ एवं लिपिक वर्गीय सेवा समान पात्रता परीक्षा नियम 2022 राजस्थान सरकार द्वारा बना दिया गया है और इसे लागू कर दिया गया है। तो आखिर ये क्या है, समान पात्रता परीक्षा क्या है, क्या इसके नियम हैं, सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। पूरी तरह से आपके जो डाउट्स है वो सब क्लियर होंगे आज की इस वीडियो में। पूरा वीडियो देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना है दोस्तों। और यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरे और आने वाले अच्छी अच्छी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, उनका लाभ बेनिफिट आपको मिलता रहे। तो लीजिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, राजस्थान अधीनस्थ एवं लिपिक वर्गीय सेवा समान पात्रता परीक्षा CET नियम 2022 लागू कर दिया गया है। दोस्तों इसके लिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो है ये ही इसकी संस्था रहेगी, यानी कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ही इस परीक्षा का आयोजन करवाएगा। और इसी के साथ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि CET की अगर बात करें तो ये जो CET परीक्षा है आ, ये केवल एक पात्रता परीक्षा है। जी हाँ दोस्तों, क्या है, केवल एक पात्रता परीक्षा है। तो CET ये परीक्षा क्या है, केवल एक पात्रता परीक्षा है, यानी कि इसको पास करने के बाद आ, मतलब आप वो जो विभाग है जिनमें वैकेंसीज आएगी उनमें बैठ सकते हैं। अगर रिटन एग्ज़ाम होगा या साक्षात्कार होगा तो आ, पहले इसको पास करना होगा और उसके बाद ही आप उस वाली वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने CET पास नहीं कर रखी तो आप इन विभागों में कौन-कौन से विभाग हैं वो मैं आगे बताऊंगा, उनमें आवेदन नहीं कर सकते। और अगर आपको उन विभागों में आवेदन करना है तो CET पास करना ही पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये क्या है, समान पात्रता परीक्षा है। ये केवल एक पात्रता परीक्षा है, नौकरी की कोई गारंटी नहीं है भाई इसको पास करते ही आप ये सोचे कि मेरी नौकरी लग गई, नहीं, ये केवल पात्रता परीक्षा है। जैसे रीट जो पात्रता परीक्षा होती है, रीट या आरटेट, उसको पास करने के बाद ही थर्ड ग्रेड एग्जाम जो होते हैं उसमें बैठते हैं कैंडिडेट्स, तो उसी तरह ये भी एक पात्रता परीक्षा है। अब देखिए इसके बारे में बढ़ते हैं आगे और थोड़ा समझते हैं। समान पात्रता परीक्षा जो है ये वर्ष में कम से कम एक बार बोर्ड द्वारा आयोजित करवाई जाएगी, यानी कि साल में एक बार इस परीक्षा का आयोजन कम से कम करवाया जाएगा, मतलब एक बार जरूर आयोजन इसका होगा। और देखिए CET का जो स्कोर है वो परिणाम की तारीख से एक वर्ष के लिए मान्य होगा, यानी कि जिस तारीख को इसका रिजल्ट आएगा उससे, उससे आगे का जो एक वर्ष है तब तक के लिए ही आपका जो स्कोर है, जो आपका जो आपने जो अंक अर्जित किए हैं वो मान्य होगा, यानी कि आपका जो रिजल्ट जो भी होगा वो केवल एक वर्ष के लिए ही मान्य होगा और वर्ष में कम से कम एक बार इस परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा और बोर्ड उन समस्त अभ्यर्थियों के अंक जो समान पात्रता परीक्षा में उपस्थित हुए प्रकाशित करेगा, यानी कि सभी को उनके अंक बताए जाएंगे। अब इसमें देखिए जो अंक है, अब इसमें आ, कितने अंक आपको लाने हैं वो भी जब परीक्षा होगी तब आवेदन जब आपसे लिए जाएंगे तब क्लियर हो जाएगा कि आपको इस परीक्षा को पास करने के लिए कितने प्रतिशत अंक प्राप्त करने हैं। तो वो भी जल्दी ही जैसे इसका परीक्षा का आयोजन होगा तब वो सारी चीज़ें आपको बता दी जाएगी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। अब देखिए प्रयासों की संख्या, मतलब CET परीक्षा में बैठने के लिए कोई आ, किसी तरह कोई निर्बंधन नहीं होगा, यानी कि आप कितनी भी बार बैठ सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि मतलब एक या दो तीन बार के बाद आपको नहीं बैठना है, नहीं, जब तक आपका मन करे तब तक आप इस परीक्षा को दे सकते हैं और ज़्यादा अंक आप प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि उनके स्कोर को सुधारने का अवसर होगा, यानी कि आपको अपना स्कोर सुधारने का अवसर दिया जाएगा। इसलिए आप कितनी भी बार इस परीक्षा को दे सकते हैं। और इस परीक्षा में आ, मतलब जैसे आपने कितने भी बार दिया, लेकिन जिस आ, वर्ष आपका सबसे ज़्यादा अंक आपने प्राप्त किए वो ही इसमें सर्वोत्तम उपलब्ध स्कोर मान्य होगा, उसे ही माना जाएगा। तो दोस्तों ये केवल एक पात्रता परीक्षा है और इसमें देखिए आ, मतलब न्यूनतम अंक, ये देखिए जो मैं बात आपको कह रहा था कि CET में जितने भी न्यूनतम अंक भर्ती एजेंसी द्वारा निर्धारित किए जाएंगे, अवधारित किए जाएंगे, अगर वो प्राप्त करने में आप असफल रहते हो तो फिर आप आगे के उन एग्ज़ाम्स में नहीं बैठ सकते, जो भी वैकेंसीज निकलेगी विभागों में उनमें नहीं बैठ सकते। इसलिए आपको न्यूनतम अंक, अब न्यूनतम अंक अंक कितने निर्धारित करेंगे ये तो जब ये परीक्षा का नोटिफिकेशन आएगा तब ही पता चलेगा। अब देखिए इस परीक्षा में बैठने के लिए जो योग्यता है, अर्हता है, वो क्या होगी, आयु क्या होगी। तो देखिए स्नातक स्तर की जो CET परीक्षा है उसमें उपस्थित होने के लिए न्यूनतम जो योग्यता है वो होगी स्नातक, यानी कि कम से कम ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए, तभी आप स्नातक स्तर की जो CET परीक्षा है उसमें बैठ सकते हैं। और सीनियर सेकेंडरी स्तर की CET में यानी कि जो परीक्षा है ये समान पात्रता परीक्षा, इसमें बैठने के लिए न्यूनतम सीनियर सेकेंडरी यानी कि बारहवीं पास आपको आ, करना होगा, यानी कि बारहवीं पास अगर आप है तो ही सीनियर सेकेंडरी लेवल की जो CET परीक्षा होगी उसमें आप बैठ सकते हैं। यहाँ पर मैं एक डाउट आपका क्लियर कर दूं कि देखिए दो आ, ये समान पात्रता परीक्षा भी दो तरह की, एक तो स्नातक स्तर की और एक सीनियर सेकेंडरी स्तर की, दोनों ही अलग अलग होगी। जी हाँ दोस्तों, स्नातक स्तर की पात्रता परीक्षा अलग होगी और सीनियर सेकेंडरी स्तर की पात्रता परीक्षा अलग होगी, तो दोनों ही परीक्षाएं अलग अलग होगी। अगर आपने स्नातक किया हुआ है तो आप दोनों में ही बैठ सकते हैं, और अगर आपने केवल सीनियर सेकेंडरी ही पास किया हुआ है तो आप इसी में बैठ सकते हैं और इसे पास करके, इन एग्जाम्स को पास करके आगे के जो वैकेंसीज निकलेगी उनमें आवेदन भर सकते हैं। और दोस्तों बात करें अगर इसकी परीक्षा की स्कीम और पाठ्य विवरण की सिलेबस की, तो देखिए CET बोर्ड द्वारा संचालित की जाएगी और लिखित परीक्षा की स्कीम और जो पाठ्य विवरण होगा यानी कि किस तरीका का इसका पैटर्न होगा और क्या इसका सिलेबस होगा वो समय समय पर बोर्ड द्वारा विनिर्दिष्ट किया जाएगा, यानी कि जैसे एग्जाम होगा उससे पहले इसका सिलेबस और पैटर्न आपको बता दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि बोर्ड और स्नातक स्तर और सीनियर सेकेंडरी स्तर के अभ्यर्थियों के लिए पृथक पृथक CET संचालित करेगा, यानी कि अलग अलग एग्जाम होगा।
तो इस तरीके से एक पात्रता परीक्षा है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब चलिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए स्नातक स्तर के लिए जो CET परीक्षा होगी वो CET पात, ये जो पात्रता परीक्षा है उसको पास करने के बाद कौन-कौन से एग्ज़ाम में आवेदन कर सकता है। तो देखिए स्नातक स्तर की अगर बात करें तो स्नातक स्तर में राजस्थान राजस्थान होमगार्ड अधीनस्थ सेवा, इसमें पद का नाम भी दिया हुआ है प्लाटून कमांडर। तो अगर आपको इस विभाग में प्लाटून कमांडर की वैकेंसी भरनी है या फिर राजस्थान अभियांत्रिकी अधीनस्थ सिंचाई सेवा में जिलेदार है, पटवारी है, राजस्थान अधीनस्थ लेखा सेवा में बात करें तो कनिष्ठ लेखाकार है, राजस्थान राजस्व लेखा अधीनस्थ सेवा में तहसील राजस्व लेखाकार है, राजस्थान महिला अधिकारिता अधीनस्थ सेवा में पर्यवेक्षक यानी कि जो महिला अधिकारिता है उसमें पर्यवेक्षक जो है सुपरवाइजर, उसके लिए भी आपको ये परीक्षा पास करनी होगी। राजस्थान एकीकृत बाल विकास अधीनस्थ सेवा में भी पर्यवेक्षक, राजस्थान कारागार अधीनस्थ जो सेवा है उसमें उप जेलर की अगर वैकेंसी आती है तो उसके लिए भी आपको पहले समान पात्रता परीक्षा CET पास करनी होगी। राजस्थान समाज कल्याण अधीनस्थ सेवा जो है इसमें छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड की अगर वैकेंसी निकलेगी तो इन ये जो विभाग है इनमें इन पदों पर जो भी वैकेंसी निकलेगी तो इनमें कौन भर सकता है, जिसने स्नातक स्तर की CET पास की हुई है, समान पात्रता परीक्षा पास की हुई है, वही इनमें आवेदन करेंगे। चलिए बढ़ते आगे। देखिए सीनियर सेकेंडरी स्तर के लिए जो समान पात्रता परीक्षा होगी वो कौन-कौन सी विभागों के लिए होगी। राजस्थान वन अधीनस्थ सेवा जिसमें वनपाल, राजस्थान अल्पसंख्यक मामलात अधीनस्थ सेवा जिसमें छात्रावास अधीक्षक, राजस्थान सचिवालय लिपिक वर्गीय सेवा में लिपिक ग्रेड सेकंड यानी कि सेकंड ग्रेड जो बाबू है, राजस्थान अधीनस्थ कार्यालय लिपिक वर्गीय सेवा में कनिष्ठ सहायक, राजस्थान लोक सेवा आयोग लिपिक वर्गीय सेवा में लिपिक ग्रेड सेकंड और राजस्थान आबकारी अधीनस्थ सेवा में जमादार ग्रेड सेकंड और राजस्थान पुलिस अधीनस्थ जो सेवा है उसमें कांस्टेबल। जी हाँ दोस्तों, कांस्टेबल भी अगर अब आपको बनना है तो आपको पहले समान पात्रता परीक्षा इस CET को पास करना होगा, उसके बाद ही आप कांस्टेबल की जो वैकेंसी है उसमें आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो जितने भी विभाग हैं और इन विभागों में ये जो पद हैं, इन पदों की अगर वैकेंसी निकलती है तो आपको सीनियर सेकेंडरी स्तर की जो CET परीक्षा है, समान पात्रता परीक्षा, वो आपको पास करनी होगी पहले, उसके बाद ही आप इन परीक्षाओं में आ, मतलब आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें CET से रिलेटेड समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके आप पूछ सकते हैं। और साथ ही देखिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें मेरा Telegram Group का लिंक भी दिया हुआ है, उसमें भी आप ऐड हो सकते हैं और वहाँ पर भी आपको सारी जानकारी मिलती समय समय पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई बात और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।